हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का अपने इस प्यारे से परिवार में स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, एडवांस मैथ में Trigonometry की जर्नी स्टार्ट की थी। ऑलरेडी टू क्लासेस आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएंगी यूट्यूब के माध्यम से। प्लेलिस्ट पे आप जब जाएंगे तब आपको previous year classes recorded form में आपको फ्री में मिल जाएंगी। तो बेटा आप वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। करेक्ट। प्रीवियस ईयर क्लास में किस नंबर तक क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिया था, थोड़ा एक बार देख लेते हैं। टू क्लासेस आपकी कंप्लीट हो गई, ये आपकी थर्ड क्लास है आज। ये टेन नंबर तक अपने क्वेश्चन फाइनल हो गए थे। आज स्टार्टिंग करेंगे एलेवन नंबर से। और देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। एलेवन नंबर आपका ssc CGL mains में पूछा गया है। ssc CGL mains में तीन दो दो हज़ार बाईस में रिलेवेंट आया हुआ क्वेश्चन है। वीडियो को एक बार शेयर जरूर कर देना। इसके बाद क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखिए बहुत इजी क्वेश्चन है। आपको क्या दिया गया है, कॉस थीटा। कॉस थीटा दिया गया है बारह अपॉन तेरह। और कॉस होता है क्या है, आप बोलेंगे कॉस होता है आपका base upon base upon hypo, base upon hypo. तो यहाँ से परपेंडिकुलर की वैल्यू कैसे निकल आएगी, जाहिर सी बात है। आप देखिए कॉस थीटा, कॉस की वैल्यू क्या दी गई है, कॉस थीटा जो आपको दिया गया है, कॉस थीटा, कॉस थीटा आपको दिया गया है बारह अपॉन तेरह। और आप जानते हैं कॉस होता क्या है, कॉस होता है बी अपॉन एच। तो यहाँ से आप परपेंडिकुलर की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, तो परपेंडिकुलर की वैल्यू आप बहुत ही आसान वे में निकाल सकते हैं। ये देखिए आप ट्रायंगल बनाइए यहाँ पे, और ये आपका थीटा है। तो बेस क्या हो जाएगा आपका, बेस है आपका ट्वेल्व, हाइपो है आपका थर्टीन। तो ट्रिपलेट होता है ना पाँच बारह और तेरह, पाँच बारह और तेरह। तो परपेंडिकुलर की वैल्यू आपकी क्या निकलेगी यहाँ से, फाइव। प्रीवियस ईयर क्लासेस को आप फिर से रिकॉल कर लीजिए, ट्रिपलेट आपको बताए गए थे जो कि आपको टू द पॉइंट याद रखने हैं। अब इसको सॉल्व करते हैं। कंडीशन आपको ये सॉल्व करनी है क्या, sine theta bracket one minus tan theta upon tan theta, हाँ ब्रैकेट में आपका है वन प्लस कॉसेक थीटा। चलिए इसको फाइंड करते हैं, एक बार लिख लेते हैं। आपको फाइंड क्या करना है, लिखना है आपको sine theta, correct, sine theta, sine theta is one minus tan theta, one minus tan theta upon, upon tan theta, upon tan theta, bracket में आपका one plus one plus cosec theta, correct. अब इसको आपको सॉल्व करना है। देखिए सॉल्व करते हैं ना, साइन क्या होता है? साइन होता है आपका पी अपॉन एच। क्या होता है? पी अपॉन एच। एक बार फिर से इसके क्लू वर्ड लिख लेते हैं। साइन होता है अपना पी अपॉन एच, ब्रैकेट में आपका one plus one plus one minus है, यस माइनस है, वन माइनस टेन क्या होता है? आप बोलेंगे P upon B, P upon B as नीचे देखिए आपका टेन क्या हो जाएगा? टेन होता है आपका पी अपॉन बी, ब्रैकेट में आपका क्या है? One plus one plus cosec theta. Cosec किसका रेसिप्रोकल होता है? आप बोलेंगे साइन का। साइन होता है अपना पी अपॉन एच, तो ये हो जाएगा H upon H upon P. Next condition में आपको क्या करना है, बस ज़ाहिर सी बात आपको दिख ही रहा है, बस इसकी वैल्यू आप पुट कर दीजिए। पी की वैल्यू आपकी क्या है? आप बोलेंगे फाइव, बस आपको डेटा यहाँ पे पुट करना है। एच की वैल्यू आपकी thirteen, thirteen as it is. इसके बाद इसको अंदर ब्रैकेट वाली वैल्यू को रखिए, पी की वैल्यू आपकी फाइव और बी की वैल्यू आपकी ट्वेल्व। इसके बाद नीचे वाले पार्ट को आप सॉल्व करेंगे। जब आप नीचे वाले पार्ट को यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो देखिए बस वहाँ पे भी आप उसकी बेटा बस वैल्यू रख दीजिए। P की वैल्यू क्या है? P की वैल्यू आपकी फाइव, बी की वैल्यू है आपकी ट्वेल्व प्लस हाँ वन प्लस एच की वैल्यू है आपकी थर्टीन एंड पी की वैल्यू है आपकी फाइव। इस पॉइंट पर किसी को कोई डाउट? चलिए अब इसको आगे और सॉल्व करते हैं। जब इसको आप आगे और सॉल्व करेंगे तो देखिए <clears throat> बहुत ही प्यारे तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब इस कंडीशन को आगे सॉल्व कीजिए तो देखिए ये हो जाएगा आपका पाँच पॉइंट तेरह। अब इसका अंदर वाला जब आप ब्रैकेट के अंदर सॉल्व करेंगे तो आपका जो एलसीएम हो जाएगा क्या हो जाएगा ट्वेल्व, और क्रॉस मल्टीप्लाई ट्वेल्व वन ट्वेल्व, ट्वेल्व में से जब आप फाइव माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका सेवन अपॉन, ये एज it is रखिए आप फाइव अपॉन ट्वेल्व इंटू, जब इस अंदर अंदर वाले ब्रैकेट के पार्ट को जब आप सॉल्व करेंगे तो आपका एलसीएम तो आ जाएगा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव में जब आप थर्टीन तेरह को ऐड करेंगे कितना हो जाएगा आपका अठारह। अब इसको आप आगे सॉल्व करिए। अगर ऐसे कठिनाई हो रही है आपको सॉल्व करने के लिए तो आपको पता ही मैंने क्या बताया था, A upon B C upon D के फॉर्म में हो तो फर्स्ट वाला जो आपका ये है ये आपका लास्ट वाले से मल्टीप्लाई होगा और बीच वाला बीच वाले से। तो इसको एक बार अरेंज करके आप लिख लीजिए। मैंने क्या कहा, आप इसको एक बार अरेंज करके लिख लीजिए। तो देखिए फाइव इंटू सेवन और ये नीचे वाला पार्ट आपको पता है, नीचे वाला फर्स्ट वाला जो होगा वो आपका आखिरी वाले से मल्टीप्लाई और बीच वाला बीच वाले से। Seven seven into five into ये वाला आपका उठ के ऊपर चला जाएगा twelve into twelve into five correct upon बीच वाला बीच वाले से मल्टीप्लाई, ये आपका thirteen into twelve, thirteen into twelve आपको पता है ये आपका इसे मल्टीप्लाई होना है five five into five into eighteen.
अब आप इसको कट करिए। जब आप इसको यहाँ से कट करेंगे तो देखिए क्या क्या वैल्यू आपकी कट हो रही है। देखिए ट्वेल्व से ट्वेल्व, फाइव से फाइव, हाँ बचा क्या आपका यहाँ पे, यहाँ पे आपका बचा, यहाँ पे आपका बचा five into five into seven upon ये आपका हो जाएगा थर्टीन इंटू एटीन। जब इसको आप फाइनल सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा पैंतीस, पैंतीस अपॉन दो सौ चौंतीस, पैंतीस अपॉन दो सौ चौंतीस। ऑप्शन नंबर आपका बी जो कि करेक्ट है। अब यहाँ पे बात आती है कि टू इंटू टू का मल्टीप्लाई आपने कैसे किया। अगर आपको टेबल याद है तब तो आपने सॉल्व कर लिया, अगर किसी को टेबल नहीं आता, जैसे कि मान लो रैंडमली मैंने कोई नंबर दे दिया आपको बयासी इंटू नाइन्टी टू, तो जाहिर सी बात है आप कैसे पहले आप टू का मल्टीप्लाई कराएंगे, फिर क्रॉस लगाएंगे, फिर आप नाइन का मल्टीप्लाई करेंगे, फिर फाइनल आप ऐड करके वैल्यू निकालेंगे। तो अब आपको ऐसा नहीं करना। अब यहाँ पे हम आपको ट्रिक बताने जा रहे हैं, टू इंटू रैंडमली कोई भी नंबर हो, टू इंटू टू का मल्टीप्लाई कराना आपको सिखाने जा रहे हैं। और आंसर तो हो गया अपना कौन सा बी। यहाँ से आपको multiply by two into two, two into two का कोई भी नंबर हो, हाँ टू इंटू टू का कोई भी नंबर हो, आपको मल्टीप्लाई कराना हम सिखा रहे हैं, करेक्ट। टू इंटू टू का रैंडमली कोई भी नंबर ले लो, देखिए रैंडमली कोई भी नंबर ले लो, जैसे कि हमने ले लिया यहाँ पे टू, हाँ टू थ्री को इंटू कराना है आपको किससे, इंटू कराना है किससे, फोर टू में। तो देखिए इसको कितने पार्ट में आप ब्रेक करेंगे। सबसे फर्स्ट पार्ट है इसका आप कि इस वाले वैल्यू को इस वाली वैल्यू से आप मल्टीप्लाई कराइए, ठीक है, फर्स्ट स्टेप। तो आप फर्स्ट स्टेप इसका मल्टीप्लाई कराएंगे तो कितना आ जाएगा, आप बोलेंगे कितना आ जाएगा सिक्स। सेकंड कंडीशन है आपको क्या करनी है, सेकंड में आपको ये करना है क्रॉस मल्टीप्लाई। सबसे पहले इसका फोर का थ्री से मल्टीप्लाई कराइए और टू का इससे टू से मल्टी क्रॉस मल्टीप्लाई आमने सामने, ठीक है। उसके बाद दोनों की वैल्यू को आप, दोनों की वैल्यू को आप प्लस करिए। अगर आपका, अगर आपका कैरी भी है बचा है तो कैरी भी साथ में ऐड करते हुए जुड़े चलेंगे, करेक्ट, मतलब हासिल जो बचा है ना बोलते हैं कैरी, करेक्ट। इसके बाद देखिए आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा आपका टू टू ज़ा फोर। और जब फोर का थ्री में मल्टीप्लाई कराएंगे तब आपका कितना आएगा, आप बोलेंगे बारह। इसके बाद कैरी तो आपका बचा नहीं था, जीरो था ना, यस। और जब इसको आप बेटा ऐड करेंगे, जब इसको ऐड करेंगे कितना हो जाएगा आपका सोलह। इसमें से आपको, इसमें से आपको इकाई यूनिट डिजिट इकाई का अंक लिखना है, बाकी एक आपका क्या हो जाएगा कैरी। सिक्स आप लिखिए, एक आपका क्या हो जाएगा कैरी। हाँ थर्ड स्टेप क्या है, थर्ड स्टेप भाई आपको ये करनी है इसका इससे मल्टीप्लाई। थर्ड स्टेप क्या है इसका इससे मल्टीप्लाई, और कैरी है तो कैरी भी साथ में जोड़ लो। जब इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा एट, और कैरी भी था अपना वन, तो एट में वन आप ऐड करेंगे कितना हो जाएगा Nine six six, nine six six, ये हो जाएगा आपका आंसर। ये बहुत ही स्पीड में आप कर सकते हैं, बस थोड़ा सा प्रैक्टिस की ज़रूरत है। यहाँ पे आपको टू इंटू टू का बता रहे हैं, आगे चल के आपको थ्री इंटू थ्री का भी मल्टीप्लाई कराना बताएंगे, करेक्ट। इसके बाद एक क्वेश्चन और आपको हम दे रहे हैं, एक क्वेश्चन और लिखिए आप, नाइन इंटू टू, इसको मल्टीप्लाई कराना है आपको टू इंटू टू से। तो देखिए फर्स्ट स्टेप क्या है, फर्स्ट स्टेप आपको ये बताया था, इसका इससे मल्टीप्लाई कराइए, कितना आ जाएगा फोर। सेकंड स्टेप में क्रॉस मल्टीप्लाई, सेकंड स्टेप में आपको क्रॉस मल्टीप्लाई कराना है, इसका इससे इंटू कराएंगे कितना आ जाएगा आपका अठारह, इसका इससे इंटू कराएंगे आपका आ जाएगा फोर, करेक्ट। और इसके बाद कैरी तो आपका बचा नहीं, जब कैरी नहीं बचा तो एज it is हाँ अठारह में जब आ, चार आप ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका बाईस। आपको ही पता है कि इसका केवल यूनिट डिजिट लिखना है, इकाई का अंक, बाकी दो आपका क्या चला जाएगा कैरी। थर्ड स्टेप क्या है, इसको इससे मल्टीप्लाई कराइए, कितना हो जाएगा आपका, आप बोलेंगे हो जाएगा ये हमारा अठारह। अठारह में टू जब आप ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका ट्वेंटी। तो फाइनली जो आपका रिजल्ट निकल के आया, क्या निकल के आया ट्वेंटी ट्वेंटी फोर, ये आपका हो जाएगा आंसर। आपको एक क्वेश्चन दे रहे हैं जिसका आपको सोल्यूशन बताना है कमेंट बॉक्स में, ओके। एक आपको क्वेश्चन दे रहे हैं जिसको आपको सोल्यूशन बताना है कमेंट बॉक्स में। आपको दिया मैंने एट टू को इंटू कराना है आपको फोर टू से। फाइनली आंसर आप कहाँ पे देंगे, कमेंट बॉक्स में। I hope आप समझ पाए होंगे। आगे चल के आपको थ्री इंटू थ्री का भी बताते हैं, चलो लगे आते यहीं भी बता देते हैं थ्री इंटू थ्री का मल्टीप्लाई कराना। चलो चलिए भाई यहीं पे बता देते हैं। जब आप सीख ही रहे हैं तो देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से समझना, ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है मल्टीप्लाई कराना ना, कैलकुलेशन में ही बच्चे अटकते हैं, टाइम ज़्यादा लगता है। चलिए थ्री इंटू थ्री का मल्टीप्लाई कराना, ठीक क्या आ रहे हैं थ्री इंटू थ्री का मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई थ्री इंटू थ्री का। रैंडमली कोई भी आप क्वेश्चन ले लीजिए, मैंने कहा आपका क्वेश्चन है, चलिए थ्री टू टू, इसको इंटू कराना है आपको टू वन टू से, टू वन टू से, करेक्ट। इसको आपको सॉल्व करने के लिए आपको फाइव पार्ट में ब्रेक करना पड़ेगा। कितने पार्ट में? पांच प्रकार, ठीक है। आपको लिखा रहे हैं, एक मिनट का टाइम दीजिए, मैं थोड़ा सा बना लूँ, इसके बाद आपको बिल्कुल इजी वे में बताएंगे, कोई कठिनाई का आपको होने नहीं देंगे।
अब इस बार कभी भी आप थ्री इंटू थ्री का मल्टीप्लाई कराएंगे तो इसी मेथड से आप करेंगे जैसा हम आपको बताना जा रहे हैं। बाकी आपने टू इंटू टू का मल्टीप्लाई कराना तो सीख ही लिया बहुत ही अच्छे तरीके से। One two three four five part में ब्रेक करना है, ठीक है। फाइव पार्ट में इसको ब्रेक करके हमको पढ़ना है। चलिए, ये आपके डॉट जो लिखे हैं ना, ये आपके नंबर ही हैं, ठीक है। जैसे आपके ऊपर थ्री है और ये आपके थ्री हैं, थ्री, ये आपका टाइप वन, हाँ केस वन, ऐसे लिख देना, केस केस वन, ये आपका हो जाएगा केस, चल क्यों नहीं रहा भाई, केस वन, ये आपका हो जाएगा केस टू, ये आपका हो जाएगा केस थ्री, ये हो जाएगा केस फोर, फाइनली लास्ट है आपका केस फाइव, करेक्ट, फाइनली आपका केस फाइव। चलो अब देखते हैं इसको सॉल्व कैसे करेंगे। सबसे पहला मेथड आप जाइए केस वन में क्या करेंगे, कुछ नहीं करना आपको, इस वाले नंबर को इस वाले नंबर से क्या कराना है, आप बोलेंगे मल्टीप्लाई, करेक्ट। तो इस वाले नंबर को इस वाले नंबर से क्या कराना है, मल्टीप्लाई। जब इसका इसमें मल्टीप्लाई कराएंगे तो आपका क्या आ गया, फोर। इतनी बात समझ में आई। सेकंड स्टेप में आपको क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई, इस वाले नंबर का इस वाले नंबर से मल्टीप्लाई। सेकंड स्टेप में आपको करना है क्या, क्रॉस मल्टीप्लाई, इस वाले नंबर का इससे और इस वाले नंबर का इससे, और दोनों को ऐड कर दीजिए। दोनों को क्या करना है फिर ऐड, अगर कैरी है तो कैरी भी साथ में आपको लेके चलना है। देखिए टू इंटू टू, हाँ देखिए क्या हो जाएगा, लिख देते हैं क्या क्या किया है। टू इंटू टू कितना हो गया आपका फोर, और इसके बाद टू वन ज़ा टू, कितना हो गया टू। जब बेटा इसको भाई ऐड करेंगे आप तो कितना हो जाएगा आपका सिक्स, करेक्ट। जब आप इसको ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा सिक्स। अब आपको सिक्स लिखना है, ओके। इसके बाद इसके बाद थर्ड मेथड में आपको क्या प्रक्रिया करनी है, थर्ड में आपको ये करना है, इस वाले नंबर का अपर वाले नंबर से मल्टीप्लाई, क्रॉस मल्टीप्लाई, इस वाले नंबर का इस वाले नंबर से मल्टीप्लाई, और साथ ही साथ इस वाले नंबर का इस वाले नंबर से मल्टीप्लाई, और सभी को आपस में कैरी है तो कैरी के साथ ऐड कर दो, करेक्ट। इस पॉइंट में आप बहुत ही अच्छे तरीके से थोड़ा ध्यान देंगे। मैंने क्या कहा, मैंने ये कहा कि थर्ड स्टेप में क्या करना है, इस वाले नंबर का इस वाले नंबर से क्रॉस मल्टीप्लाई, इस वाले नंबर का इस वाले नंबर से क्रॉस मल्टीप्लाई, साथ ही साथ बीच वाले का भी आपस में मल्टीप्लाई, और सभी को आपस में, सभी को आपस में ऐड कर देना है। कैरी है तो कैरी के साथ, कैरी है तो कैरी के साथ। देखिए सॉल्व करिए इसको, आपका क्या आंसर आएगा।
आंसर आ जाएगा आपका, देखिए इस वाले नंबर का इस वाले मल्टीप्लाई कराएंगे ना, थ्री टू जा सिक्स, इसके बाद टू वन टू टू जा फोर, टू टू जा फोर। और एक बात और, थर्ड स्टेप पे चल रहे हैं ना, इसका इससे भी मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, टू वन जा टू, कैरी था, कैरी आप बोलेंगे नहीं था, करेक्ट, कैरी तो नहीं था तो आप उसको ऐड ही नहीं कर पाएंगे। तो देखिए जब आप इसको ऐड करेंगे तो हो जाएगा आपका ट्वेल्व। आपको भी पता है बहुत ही अच्छे तरीके से कि ट्वेल्व में केवल आप टू को लिखेंगे, ट्वेल्व में केवल आप टू को लिखेंगे, वन आपका हो जाएगा कैरी, हाँ टू को आप लिखिए, वन आपका हो जाएगा कैरी। फोर्थ स्टेप में क्या करना है, फोर्थ स्टेप में आपको ये करना है कि इस वाले का इस वाले से क्रॉस मल्टीप्लाई ऐड कर देना है, अगर कैरी है तो कैरी के साथ, नहीं है तो कोई बात नहीं। फोर्थ स्टेप में आपको क्या करना है, इस वाले नंबर का इस वाले से मल्टीप्लाई और इस वाले का नंबर का इस वाले से क्रॉस मल्टीप्लाई। टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर, थ्री वन ज़ा थ्री, और कैरी था, यस कैरी इस बार आपका था वन। आज जब इसको आप ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका एट। तो आपको प्यारे तरीके से यहाँ पे एट लिख देना है। लास्ट स्टेप आपकी क्या है, लास्ट स्टेप आपकी ये है कि लास्ट स्टेप ये है कि आपको अब इसको इस वाले को इस वाले से मल्टीप्लाई करा दो और कैरी है तो कैरी के साथ ऐड कर दो, करेक्ट। तो देखिए इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स, कैरी तो आपका था नहीं तो एज it is six आपका आ जाएगा, एज it is six आपका आ जाएगा। बात समझ में आई? फिर से रिपीट कर दें क्या किया। सबसे पहले आपका ये थ्री इंटू थ्री का बहुत ही प्यारे तरीके से क्वेश्चन लिखा था, ठीक है। मैंने इसको फाइव पार्ट में ब्रेक करके आपको बताया। फर्स्ट स्टेप क्या करनी है, इस वाले नंबर का इस वाले नंबर से मल्टीप्लाई कराइए, जो आए आप लिख दीजिए। क्या आया था आपका, इसमें आया था आपका फोर आया था, इसमें आया था आपका फोर, एज it is लिख दिया। सेकंड स्टेप में क्या करनी है, इस वाले नंबर का इससे क्रॉस मल्टीप्लाई, इसका इससे क्रॉस मल्टीप्लाई, कैरी है तो कैरी के साथ भी, कैरी को साथ में लेके चलना है। अगर आपका कैरी बचा है, हासिल बचा है तो उसको भी साथ में लेके चलना है। तो आपका कितना आया, सिक्स, सिक्स आपने लिखा। थर्ड स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसका इससे मल्टीप्लाई, इसका इससे मल्टीप्लाई, साथ ही साथ बीच वाले का इससे मल्टीप्लाई, ठीक है। और सभी को आपस में ऐड करिए, जो आया आप लिखिए। इसमें आया आपका ट्वेल्व, ट्वेल्व में आपने यूनिट डिजिट लिखा, इकाई का अंक ट्वेल्व था, वन आपका कैरी। फोर्थ स्टेप में क्या किया, इस वाले का इससे मल्टीप्लाई क्रॉस मल्टीप्लाई, वन का थ्री में, टू का टू में, और हासिल के साथ इसको जोड़ दिया, कितना आया आपका एट। एंड इस लास्ट स्टेप आपकी क्या है, लास्ट स्टेप आपकी है इसका इससे मल्टीप्लाई, कितना आया आपका सिक्स, करेक्ट। बात आई समझ में? चलिए बहुत ही प्यारे तरीके से आप समझ पाएंगे। आपको एक क्वेश्चन और देते हैं, वो आपको कमेंट बॉक्स में उसका सोल्यूशन बताना है।
जब आप स्पीड मेंटेनेंस कर लेंगे, इसमें अच्छे से प्रैक्टिस कर लेंगे, तब आपको बहुत ही कम टाइम में आप थ्री इंटू थ्री का कोई भी थ्री इंटू थ्री का मल्टीप्लाई आप करना सीख पाएंगे। आपको हम क्वेश्चन दे रहे हैं और सभी को कमेंट बॉक्स में इसका सोल्यूशन आंसर बताना है। हाँ चलिए, आपको दिया मैंने eight seven six, eight seven six one two three, इसका इससे मल्टीप्लाई कराना है और बेसिक से नहीं, वन लाइन में आंसर देना है। क्या वन लाइन में आंसर, क्योंकि अभी तो आपने वन लाइन में ही आंसर निकाला ना। पांच स्टेप में ब्रेक करिए। चलिए कर, करेंगे कैसे, इस फर्स्ट स्टेप इसका इससे मल्टीप्लाई, फिर उसके बाद सेकंड स्टेप में क्रॉस मल्टीप्लाई, कैरी है तो कैरी के साथ में जोड़ लो। थर्ड स्टेप में इसका इससे मल्टीप्लाई, इसका इससे मल्टीप्लाई, उसका इससे मल्टीप्लाई, सभी को आपस में जोड़ दो, कैरी है तो कैरी के साथ। फोर्थ स्टेप आपकी क्या है, इससे इससे मल्टीप्लाई, क्रॉस मल्टीप्लाई, कैरी के साथ है तो जोड़ दो। लास्ट स्टेप आपकी क्या है, इससे इससे मल्टीप्लाई, वन का एट मल्टीप्लाई। I hope समझ पाए होंगे। टू इंटू टू और थ्री इंटू थ्री का वन लाइन में आपने मल्टीप्लाई कराना बिल्कुल स्मार्ट ट्रिक के साथ सीख लिया, बहुत बढ़िया। चलिए क्वेश्चन भी हमने सॉल्व कर लिया था एलेवन नंबर। अब बारी आती है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, इसका आंसर बताना ना भूलें। अब आती है आपका ट्वेल्व नंबर। देखिए क्वेश्चन आपको क्या दिया गया है, ट्वेल्व नंबर में आपको दिया गया है, क्या है पढ़िए, ten B, ten B is equal to five upon three, ten B is equal to five upon B three. Ten होता है क्या आपका, आप बोलेंगे P upon B, perpendicular upon base, perpendicular upon base. तो यहाँ पे आपकी हाइपो की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, हाइपो की वैल्यू आपको फाइंड करने के लिए देखिए यहाँ से आपका परपेंडिकुलर कितना है, आप बोलेंगे फाइव, बेस कितना है थ्री, और हाइपो की वैल्यू फाइंड करने के लिए दोनों का वैल्यू का स्क्वायर करके आपस में ऐड कर दो। फाइव का स्क्वायर हो जाएगा आपका पच्चीस, थ्री का स्क्वायर हो जाएगा आपका नाइन। जब आप इसको आपस में ऐड करेंगे, मैंने क्या कहा, हाइपो की वैल्यू एक लाइन में आप कैसे निकालेंगे, परपेंडिकुलर और बेस की वैल्यू को आपस में आप एक बार ऐड कर दीजिए, ठीक है, करेक्ट। इसके बाद आपकी हाइपो की वैल्यू आपकी आराम से निकल आएगी। तो कितनी निकल आई हाइपो की वैल्यू आपकी निकली अंडर रूट, अंडर रूट चौंतीस, अंडर रूट चौंतीस, करेक्ट। ये बात समझ में आई, बहुत बढ़िया। अब आपको कंडीशन क्या दी गई है, cosec beta plus sine beta upon cos beta minus sec beta. और क्वेश्चन आया किसमें है, SSC CGL में, ssc CGL में, ठीक है। तो कहते हैं इसको सॉल्व। चलिए अब बारी आती है इसको सॉल्व करने की। आपको करना क्या है solve, cosec beta. Cosec beta आपका क्या होता है, ये आपका एंगल बी था, करेक्ट, ये बात समझ में आई, बहुत अच्छा है। कॉसेक बीटा, कॉसेक किसका रेसिप्रोकल होता है, आप बोलेंगे साइन का। साइन होता है आपका पी अपॉन एच, तो ये हो जाएगा H upon, H upon H upon P ये हो जाएगा कॉसेक क्या हो जाएगा आपका H upon P correct H upon P plus sine होता है आपका P upon H upon cos beta cos beta क्या होता है? बी अपॉन एच कॉस होता है B upon H minus cos का रेसिप्रोकल सेक होता है तो ये हो जाएगा H upon B H upon B finally जब आप इसको सॉल्व करेंगे, जब आप इसको यहाँ से सॉल्व करेंगे वैल्यू रखिए आपकी, सबसे पहले तो आप वैल्यू रखिए ना इसमें। जब यहाँ से आप इसमें वैल्यू रखेंगे एच की वैल्यू कितनी है? आप बोलेंगे एच की वैल्यू है आपकी अंडर रूट अंडर रूट चौंतीस अंडर रूट चौंतीस प्लस अपॉन पी की वैल्यू कितनी है? फाइव प्लस पी की वैल्यू आपकी फाइव अपॉन एच की वैल्यू आपकी अंडर रूट चौंतीस। ये बात समझ में आई? करेक्ट। नीचे चलते हैं। बी की वैल्यू आपकी थ्री, बी की वैल्यू थ्री, एच की वैल्यू आपकी अंडर रूट चौंतीस माइनस एच की वैल्यू आपकी अंडर रूट चौंतीस अपॉन बी की वैल्यू आपकी थ्री। अब फाइनली इसको जब आप सॉल्व करेंगे, देखिए क्या रिजल्ट आपका निकल के आएगा। अब जब आप इसको सॉल्व करेंगे, देखिए अब इसका एलसीएम लीजिए तो कितना एलसीएम आ जाएगा आपका फाइव फाइव रूट चौंतीस, फाइव रूट चौंतीस। इसके बाद इसका इससे मल्टीप्लाई, इसका इससे मल्टीप्लाई, क्रॉस मल्टीप्लाई, इस क्वेश्चन सॉल्व करना तो आता ही होगा। इसका इससे मल्टीप्लाई कराएंगे तो रूट आधा, मतलब रूट में कोई वैल्यू रखिए तो अपने आप में आधा, और आधा आधा मिलके कितना हो गया एक, तो रूट खत्म, तो आ जाएगी वैल्यू चौंतीस प्लस प्लस फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव अपॉन, इसको सॉल्व कीजिए तो आपका डिनोमिनेटर में आ जाएगा थ्री रूट चौंतीस, थ्री रूट चौंतीस एज इंटेड। इसके बाद अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कराइए, क्या हो जाएगा आपका नाइन माइनस आधा आधा हाफ हाफ कितना हो जाएगा वन पार्ट बन जाएगा, तो कितना आ जाएगा आपका माइनस का चौंतीस, करेक्ट। अब इसको आप और आगे सॉल्व करिए, अब इसको आप और आगे जब सॉल्व करेंगे तो देखिए अब आप ऊपर वाला ऐड कीजिए, या तो आप चलो एक स्टेप लिख देते हैं उसके बाद काटते हैं, कोई परेशानी ना किसी को। तो ये आपका क्या हो जाएगा, जब ऊपर वाली संख्या को आप जब ऐड करेंगे तो नाइन और ये हो जाएगा आपका फाइव अपॉन, ये हो जाएगा आपका as it is five root चौंतीस, फाइव रूट चौंतीस अपॉन। अब जब इसमें से आप बेटा ये इसको लेस करेंगे, मैंने क्या किया, इसमें से आप जब इसको लेस करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा, आप बोलेंगे पच्चीस, आप बोलेंगे पच्चीस, करेक्ट। इसके बाद ये आपका एज इट इज़ हो जाएगा थ्री रूट चौंतीस, थ्री रूट चौंतीस। अब जब आप इसको और आगे सॉल्व करेंगे, तो और आगे जब सॉल्व करेंगे तब मैंने क्या बताया, ए अपॉन बी, ये तो अब इस, आप फेमिलियर हो चुके हैं, आप आसान से काट सकते हैं। देखिए देखिए इससे ये वाला आपका कट, और देखिए या तो आप लिख लो, कठिनाई ना हो, ठीक है, लिख लेते हैं। ये आपका हो जाएगा फिफ्टी नाइन इंटू, ये आप पार्ट आपका ऊपर पहुंच जाएगा, ओवरलैप हो जाएगा थ्री इंटू अंडर रूट चौंतीस, थ्री इंटू अंडर रूट चौंतीस अपॉन अपॉन ये वाला आपस में मल्टीप्लाई फाइव फाइव रूट चौंतीस, फाइव रूट चौंतीस और इंटू इंटू पच्चीस। एक बात का आप भूल रहे हैं, वो कौन सी बात है? आपका माइनस की वैल्यू तो माइनस का सैम्पल तो आप ले ही नहीं रहे। देखिए वैल्यू तो माइनस क्या ही नहीं बढ़ी है आपकी माइनस, तो माइनस कहाँ आ जाएगा आपका आगे, माइनस आपका कहाँ आ जाएगा? आप बोलेंगे माइनस तो आ जाएगा सर आगे, करेक्ट, जो वैल्यू आएगी माइनस में आएगी। बात समझ में आई? चलिए अब जब इसको आप आगे सॉल्व करेंगे, जब आप इसको आगे सॉल्व करेंगे, देखिए कुछ कट हो रहा है, आप बोलेंगे बिल्कुल ये से ये कट हो रहा है और कुछ नहीं। अब जब इसको आप आगे सॉल्व करेंगे तब देखिए क्या हो जाएगा आपका, आ जाएगा, ये आ जाएगा, तो आ जाएगा seven seven one, correct, upon इसका हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव। तो कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है? वो भी माइनस में, हाँ वो भी माइनस में आएगा, वो भी माइनस में आएगा। ऑप्शन नंबर आपको ए करेक्ट है, बी आप मत करेक्ट कर देना, ये आपका रॉन्ग है। क्यों? क्योंकि ये प्लस में वैल्यू है, आपको आंसर तो आया है माइनस में, आपका आंसर तो माइनस में आया है, तो ऑप्शन नंबर आपका ए जो कि है वो राइट हो जाएगा, ए आपका राइट हो जाएगा। आपने बड़े ही प्यारे तरीके से SSC CGL का क्वेश्चन चंद लम्हों में निपटा दिया। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट आपका देखिए थर्टीन नंबर क्या बोल रहा है, इसको डराना नहीं है ना ही डरना है, बस सॉल्व करना है। इस क्वेश्चन को हम आप, हाँ हम इस क्वेश्चन को आपको सॉल्यूशन कितने दो बताएंगे, एक तो आपको बेसिक, दूसरा तो आप जानते ही हैं, हाँ स्मार्ट। चलिए पहले हम मेथड वन बता रहे हैं, पहले मेथड वन बता रहे हैं जो कि आपका क्या होगा, मेथड वन है आपका बेसिक, मेथड वन है आपका बेसिक। क्वेश्चन देखिए किसमें पूछा गया है, SSC CHSL में, हाँ SSC CHSL में क्वेश्चन पूछा गया है। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। देखिए अभी हम आपको ये केवल बेसिक से सॉल्व करना बता रहे हैं, केवल बेसिक से सॉल्व करना बता रहे हैं। जब कभी भी ऐसे कंडीशन आपको दी जाए, ठीक है, तब आपको क्या करना है, इक्वल के इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई कराना है। क्या? क्रॉस मल्टीप्लाई। बात समझ में आई? तो देखिए इस फाइव का मल्टीप्लाई कराएंगे ऊपर वाले टर्म में, क्या हो जाएगा आपका फाइव, जब आप यहाँ से सॉल्व करें क्या हो जाएगा आपका फाइव, हाँ five sine theta, five sine theta minus minus five cos theta, correct. और क्रॉस मल्टीप्लाई करा रहे हैं ना, तो ये वाला पार्ट आपका इससे मल्टीप्लाई होगा, तो क्या हो जाएगा four, four sine theta, four sine theta plus plus four cos theta, plus four cos theta. अब जब आप इसको इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तब देखिए क्या होगा, ये देखिए फाइव साइन थीटा इधर प्लस की वैल्यू है, ये इधर प्लस की वैल्यू इक्वल में इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो आपका बचेगा क्या, के ओनली बचेगा sine theta, sine theta is equal to, ये कॉस थीटा इधर प्लस माइनस की वैल्यू है, इक्वल के इधर में जाएगी तो आप बोलेंगे प्लस में हो जाएगी, तो फोर और फाइव कितना हो जाएगा आपका नाइन, नाइन कॉस थीटा। अब आपकी मर्जी, साइन को इधर ले जाओ या कॉस को इधर ले आओ, हम इसको टेन के पदों में कन्वर्ट करने हैं, तो ये हो जाएगा आपका साइन थीटा अपॉन, इधर मल्टीप्लाई इधर आएगा तो क्या हो जाएगा डिवाइड में कॉस थीटा, डिवाइड में cos theta is equal to, is equal to हो जाएगा आपका नाइन। और साइन अपॉन कॉस याद कीजिए, आपको एक साल पहले मैंने बताया था फार्मूला क्या होता है, इसका कंसेप्ट क्या होता है, साइन अपॉन कॉस होता है आपका tan theta, tan theta is equal to नौ। और टेन होता क्या है आपका, तो बड़े ही प्यारे तरीके से बोलेंगे टेन जो होता है आपका क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो यहाँ बेस की वैल्यू नहीं है तो आप क्या एज्यूम करेंगे वन। कोई दिक्कत, इतनी बात समझ में आई? तो यहाँ से आपकी हाइपो की वैल्यू क्या निकलेगी, हाइपो की वैल्यू यहाँ से आपकी निकल आएगी। हाइपो की वैल्यू फाइंड करने के लिए आपको हाइपो की वैल्यू फाइंड करने के लिए परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस स्क्वायर को आप जोड़ दीजिए। नाइन का स्क्वायर हो जाएगा आपका एट्टी वन, वन का स्क्वायर हो जाएगा आपका वन। जब आप इसको फाइनल सॉल्व करेंगे तो एच की वैल्यू आपकी आ जाएगी अंडर रूट, अंडर रूट बयासी, अंडर रूट बयासी। ये बात समझ में आई? अब आपको, अब आपको फाइंड क्या करना है, फाइंड आपको करना है cosec square theta, cosec square theta upon one minus one minus cosec square theta. Next page में चलते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन आपको कंडीशन सॉल्व करनी है, कंडीशन है आपकी cosec, cosec square theta upon, upon two minus two minus cosec square theta, correct, यही तो है ना, cosec square theta upon two minus cosec square theta. अच्छा चलिए, कॉसेक होता क्या है आपका, अब जब आप इसको सॉल्व करेंगे, कॉसेक होता है आपका साइन का रेसिप्रोकल, साइन होता है आपका पी अपॉन एच, तो ये हो जाएगा H upon P, H upon P. इसका क्या करना है आपको, दोनों का ही स्क्वायर करना है। अब जब डिनोमिनेटर वाली वैल्यू आप सॉल्व करेंगे, टू आपका एज इट इज हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका एच अपॉन पी। इन दोनों का ही करना है क्या आपको, स्क्वायर, हाँ स्क्वायर। चलिए आप जब इसको और आगे सॉल्व करेंगे, यहीं पे देख लेते हैं, और आगे बस और सॉल्व करना है, बस आपको इस पे वैल्यू रखनी है। तो देखिए एच की वैल्यू क्या है आपकी, तो आप बड़े ही प्यारे तरीके से बोलेंगे कि हमारी एच की वैल्यू है अंडर रूट बयासी, अंडर रूट बयासी, अंडर रूट बयासी अपॉन पी की वैल्यू क्या है, पी की वैल्यू आपकी नाइन, पी की वैल्यू है आपकी नाइन अपॉन Upon two minus two minus H, H की वैल्यू है आपकी अंडर रूट अंडर रूट बयासी अपॉन पी की वैल्यू है आपकी, पी की वैल्यू आपकी नाइन। इसका क्या करना है, स्क्वायर, इसका क्या करना है, स्क्वायर। कोई भी स्टेप आपकी स्किप नहीं कर रहे हैं, विधिवत तरीके से आपको सारी स्टेप बता रहे हैं, करेक्ट। चलिए अब जब इसको और आगे आप सिंप्लीफाई करेंगे तब देखिए स्क्वायर से रूट खत्म, तो ऊपर आपका क्या बचेगा, न्यूमरेटर में बचेगा आपका बयासी और नाइन का स्क्वायर हो जाएगा आपका इक्यासी अपॉन टू आपका as it is minus square से रूट आपका फिनिश हो जाएगा, ये हो जाएगा बयासी और नाइन का स्क्वायर हो जाएगा आपका इक्यासी। जब आप इसको सॉल्व करेंगे और आगे जब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका बयासी अपॉन इक्यासी अपॉन डिनोमिनेटर आपका एज it is रहेगा, इसको टू टाइम मल्टीप्लाई कराएंगे। अब आप क्रॉस मल्टीप्लाई करें, टू टाइम जब मल्टीप्लाई कराएंगे तो आपका आ जाएगा एक, आपका एक सौ बासठ आ जाएगा माइनस बयासी। इतनी बात समझ में आई। अब इसको फाइनली सॉल्व कर लेते हैं। एक भी स्टेप हमने आपकी स्किप नहीं की है, प्रॉब्लम आपको नहीं होनी चाहिए। एच टी लिख देते हैं क्या आपका बयासी अपॉन इक्यासी अपॉन, जब आप इससे इसको माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका जीरो एट मतलब अस्सी, और ये हो जाएगा आपका इक्यासी। अब फाइनल जब यहाँ से आप इसको कट करेंगे तो देखो इक्यासी से इक्यासी ख़त्म, और देखो बयासी, ये देखो कितनी बार में जाएगा, ये तो आप बोलेंगे चालीस, चालीस अपॉन चवालीस अपॉन चालीस। कौन सा आंसर मैच कर रहा है, आप बोलेंगे आंसर नंबर थर्टीन तो था, हाँ हाँ थर्टीन है, थर्टीन है। अरे कि मैंने क्या कर दिया। अब आपका बचा क्या, देखो इक्यासी से इक्यासी खत्म, इसके बाद आपको यहाँ पे बचा है, हाँ ये देखिए बयासी और अस्सी, हाँ फिर से देख लेते हैं बयासी और अस्सी। जब आप इसको कट करेंगे, हमने मिस्टेक कर दी थी क्या, इसीलिए कह रहे हैं जल्दीबाजी नहीं करनी है आपको, हाँ जल्दीबाजी नहीं करनी। ये हो जाएगा आपका इकतालीस अपॉन चालीस। और देखो यहाँ से आपका ट्रिपलेट भी तो यूज़ हो रहा है, देखो नौ, क्लू वर्ड मिला था कहीं नौ, ये देखिए ना यहाँ पे क्लू वर्ड नौ, तो इसके बाद जाहिर सी बात है ट्रिपलेट यूज होना चाहिए, नौ चालीस और इकतालीस, नौ चालीस और इकतालीस, करेक्ट। तो देखिए नौ चालीस और इकतालीस, हाँ चलिए ये आपका हो जाएगा फाइनल आंसर, फाइनल हो जाएगा आंसर। आंसर नंबर कौन सा मैच कर रहा है, आंसर नंबर आपका मैच कर रहा है इकतालीस अपॉन चालीस, इकतालीस अपॉन चालीस, ऑप्शन नंबर सी। ये वाला आपका रॉन्ग हो जाएगा, चालीस अपॉन इकतालीस नहीं है, क्योंकि बड़ी वैल्यू आपकी पहले है और छोटी वैल्यू आपकी बाद में है, करेक्ट। चलिए इसको कट करने के बाद फाइनली ये आया है, बात समझ पाए। चलो अब देखते हैं नेक्स्ट, हाँ नेक्स्ट तो हट, हटा दो वरना कोई कहेगा कैसे आपने कर दिया इसको, क्योंकि फाइनल अब नेक्स्ट स्टेप में इसको कट किया है ना मैंने, नेक्स्ट स्टेप में इसको कट किया है। ओके चलिए चलते हैं नेक्स्ट। थर्टीन नंबर ये तो सॉल्व हुआ अभी। हाँ अब कहाँ पहुँचे हम, अब पहुँचे हम फोर्टीन नंबर पे। फोर्टीन नंबर देखिए आपसे क्या बोला गया है। हाँ उससे पहले हमने क्या बताया था, इसको दो मेथड से बताएंगे ना। एक मेथड तो आप, ये आपका था अभी बेसिक, ये अभी तेरह नंबर क्या था बेसिक। अब नेक्स्ट इसको हम बताएंगे किससे, अब नेक्स्ट इसको बताएंगे हम स्मार्ट अप्रोच से, स्मार्ट अप्रोच से। चलिए स्मार्ट अप्रोच से बारी आती है, चलिए इसको लेते हैं, इसको मिटाइए आप पहले। ये अभी था आपका बेसिक, अब इसको हम बताते हैं आपको स्मार्ट अप्रोच से। चलिए तेरह नंबर, यहाँ से आप साइन और कॉस की वैल्यू बहुत ही आसान वे में निकाल सकते हैं। देखिए अब आपको क्वेश्चन पढ़िए, अभी तो आपको मैंने क्या बताया, अभी आप बोलेंगे सर अभी तो आपने मुझको ये बेसिक से बताया है, अभी आपने मुझको ये बेसिक से बताया है। अब बारी आती है इसकी स्मार्ट अप्रोच। देखिए जब कभी भी ऐसी कंडीशन बने, क्या sine theta minus cos theta upon इसी का सेम एज अ सेम बने sine theta plus cos theta, ऊपर माइनस नीचे प्लस या नीचे प्लस ऊपर माइनस हो। अब आपको हम एक मेथड बता रहे हैं, आपको वो ट्रिक के माध्यम से मेथड नंबर टू डाल लेना है और बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझना है, बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझना है। मैंने आपसे कहा, मैंने आपसे कहा ए अपॉन बी की वैल्यू दे दी आपको five upon three, A upon B is equal to क्या दे दिया फाइव अपॉन थ्री। तो यहाँ से पता है आप, यहाँ से आप पता है ए और बी की वैल्यू, ए अपॉन बी की वैल्यू दी है आपको फाइव अपॉन थ्री। तब आपको यहाँ से हम आपको बता दें, जैसे अभी देखो ए, इसको देखो एज्यूम करो ये ए माइनस बी और A plus B is equal to A upon B लिखा है, एज्यूम करो ना। चलिए तो यहाँ से ए प्लस बी की वैल्यू कैसे निकलेंगे, A plus B upon A minus B, ठीक है। ए प्लस बी की वैल्यू कैसे निकालेंगे आप, एक बार दोनों को ऐड कर दो, फाइव प्लस थ्री ऐड करेंगे कितना हो जाएगा आपका एट। एक बार बड़े वाले में से छोटा वाला घटा दो, आपको पता ही होगा घटाते किसे, बड़े वाले में से ही छोटा वाला घटाते जब कोई कंडीशन ना दी गई हो, करेक्ट। चलिए तो आप जब फाइव में टू थ्री लेस करेंगे कितना हो जाएगा आपका टू, फाइनल आपका रिजल्टेंट क्या आ जाएगा फोर।
फाइनल आपका कितना आ जाएगा? फोर। ऐसे ही ऐसे ही। अभी आपका क्या था? ये था ए अपॉन बी के उसमें, ठीक है? अब आपको हम दे रहे हैं, आपको सेकंड सिचुएशन आपको ये दे रहे हैं हम, सेकंड आपको ये दे रहे हैं कि हमने आपको दे दिया A plus B upon A minus B, तब आपको ए अपॉन बी की वैल्यू को फाइंड करना है, ए अपॉन बी की वैल्यू को फाइंड करना है। यहाँ पे मैंने दे दिया आपको सात अपॉन थ्री, तब यहाँ पे आपको ए अपॉन, तब फाइंड क्या करना है आपको यहाँ पे, तब आपको फाइंड करना है, फाइंड करना है आपको ए अपॉन बी की वैल्यू को फाइंड करना है। कैसे सॉल्व करेंगे? हाँ कैसे सॉल्व कर, देखो बहुत ही इजी वे में इसको सॉल्व कर सकते हैं आप। देखिए तो पहले तो छोटा कर लीजिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अब आपको बता रहे हैं स्मार्ट अप्रोच से, जो कि आपको हर एक पॉइंट पे याद देना है। चलिए ये बात समझ में आई। अभी हमने क्या निकाला था, ए अपॉन बी की वैल्यू दी गई थी, तब आपको ए प्लस बी और ए माइनस बी की वैल्यू आपको फाइंड करनी थी। सेकंड सिचुएशन में आपको क्या दी, ए प्लस बी और A minus B is equal to ये कुछ वैल्यू दी है प्रोडक्ट। अब आपको निकालना क्या है, ए और बी की, ए अपॉन बी की वैल्यू निकालनी है। तो सबसे पहले इसको सॉल्व करने का नजरिया देखिए आप कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ से इसको करते हैं सॉल्व। जब आप सॉल्व करेंगे तो एक बार दोनों को जोड़ दो, एक बार दोनों को जोड़ दो, तो A plus B, A plus B में जोड़ना क्या है आपको, A minus B, A minus B upon एक बार बड़े वाले में से छोटा वाला घटा दो, तो A plus B, A plus B minus A minus B, correct. तब अब जब यहाँ से इसको आप सॉल्व करेंगे तो ए प्लस बी की वैल्यू क्या है आपकी, बोलेंगे seven, seven plus seven plus, इसके बाद A minus B, A minus B की वैल्यू क्या है आप बोलेंगे थ्री, करेक्ट। इसके बाद ए प्लस बी की वैल्यू सेवन, इसमें से लेस करना आपको थ्री। जब आप इसको फाइनल सॉल्व करेंगे, जब आप इसको फाइनल सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, आप बड़े ही प्यारे तरीके से निकालेंगे, क्या हो जाएगा टेन अपॉन, ये हो जाएगा आपका थ्री जाएगा, हो जाएगा आपका फोर, आपका आंसर आ जाएगा फाइव अपॉन टू। ये आपकी ए की वैल्यू है, ये आपकी बी की वैल्यू है। कितनी आ गई आपकी फाइव अपॉन टू, वैल्यू क्या आ गई आपकी फाइव अपॉन टू। इससे ये कंक्लूजन निकल के आता है, इससे ये कंक्लूजन निकल के आता है कि जब कभी भी ए प्लस बी पर कंडीशन है, ए प्लस बी वाली आपकी वैल्यू ऊपर होनी चाहिए और ए माइनस बी की वैल्यू है वो आपके नीचे होनी चाहिए, करेक्ट। अब इसको करते हैं सॉल्व, इसी मेथड से इसको करते हैं सॉल्व। चलिए ये अभी आपको एक से दो बार रिपीट कर लेना है, करेक्ट। चलो इसके बाद इसके बाद अब बारी आती है इसको सॉल्व करने की। मेथड नंबर टू से कर रहे हैं, मेथड नंबर टू से कर रहे हैं। हाँ तो सबसे पहले प्लस वाली वैल्यू ऊपर होनी चाहिए और माइनस वाली नीचे होनी चाहिए। सबसे पहले आप इसको इंटरचेंज करिए, तभी तो वो कंडीशन सेटिस्फाई करेगी। तो क्या sine theta plus cos theta, ये आपको क्या लेना है, ऊपर लेना है, तो फाइव आपका ऊपर चला जाएगा, upon upon sine theta minus cos theta क्या है, आप बोलेंगे थ्री, थ्री है नहीं फोर है, फोर है। अब आपको एक लाइन में सॉल्व करने का तरीका क्या बताया मैंने, मैंने ये कहा यहाँ से अगर आप साइन थीटा और कॉस थीटा की वैल्यू निकाल लेंगे, प्लस में जो लिखा है वो पहली वैल्यू होगी और जो माइनस वाली वैल्यू है वो आपकी बाद में लिखी होगी। कंडीशन भी है, प्लस की प्लस वाली कंडीशन ऊपर होनी चाहिए, माइनस वाली कंडीशन नीचे होनी चाहिए, तभी आपको वो वैल्यू, वो जो कंडीशन अभी आपने सॉल्व अभी प्रूफ किया है वो आपकी सेटिस्फाई करेगी। देखिए तो यहाँ पे साइन की वैल्यू कैसे निकलेगी, sine theta is equal to, एक बार दोनों को ऐड करिए आप, five plus four upon minus में क्या है आपका कॉस, तो कॉस वाली आपको बाद में लिखनी है, कॉस थीटा आपका डिनोमिनेटर में रहेगा, इससे बड़े वाले से आप छोटा वाला लेस कर दीजिए। तो देखिए यहाँ से आपकी वैल्यू क्या निकलेगी, आप बोलेंगे नाइन अपॉन वन, जो कि क्या होता है साइन अपॉन कॉस क्या होता है आपका टेन थीटा, हाँ tan theta is equal to tan theta is equal to nine upon one, ये होता है आपका पी अपॉन बी। तो हाइपो की वैल्यू यहाँ से आपकी कितनी निकलेगी, आप बोलेंगे हाइपो की वैल्यू हमारी निकल आएगी यहाँ से, हाइपो की वैल्यू आपकी निकलेगी यहाँ से निकलेगी, देखो क्या, इसके स्क्वायर में इसके स्क्वायर को जोड़ दो तो अंडर रूट बयासी। ये देखिए कितने स्मार्ट अप्रोच से अभी आपने निकाल लिया। और जब आप अच्छे से इस पर प्रैक्टिस कर लेंगे तब आपको ये लिखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, आप बस यहीं से सोच के आंसर आप दे सकते हैं डायरेक्ट। फिर उसके बाद जब आप कैलकुलेशन सॉल्व करेंगे इसको, इसको cosec square theta upon one minus cosec square theta, answer आपको भी पता है क्या आने वाला है, ऑप्शन नंबर सी जो कि करेक्ट है, ऑप्शन नंबर सी। ये मेथड टू से था। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। देखिए बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है ये भी, इसको करते हैं सॉल्व, प्यारा है तो सॉल्व करते हैं। सबसे पहले क्या, क्रॉस मल्टीप्लाई। हाँ ऐसी कंडीशन दिख जाए तो आपको कुछ नहीं सोचना है, क्रॉस मल्टीप्लाई, क्या क्रॉस मल्टीप्लाई, इसके नीचे वन कर लें कोई दिक्कत, आप बोलेंगे नहीं। ये है आपका, ये आपका थ्री Sine theta minus cos theta is equal to, is equal में चला जाएगा ना उधर, तो ये हो जाएगा cos theta, cos theta plus sine theta plus sine theta, correct. और जब इसको और, और आगे सॉल्व करेंगे आप, तब देखिए ये कॉस इधर प्लस की वैल्यू है, हाँ, या तो फिर कॉस को उधर रखिए, साइन को उधर लाइए, साइन को उधर लाइए, तो क्या हो जाएगा, थ्री इधर प्लस की है, प्लस की वैल्यू है और ये माइनस की वैल्यू इधर आएगी तो थ्री में से वन जाएगा तो आपका हो जाएगा two, two sine theta, two sine theta is equal to minus की वैल्यू उधर जाएगी प्लस की, तो हो जाएगा one one two cos theta, two cos theta. यहाँ से देखिए आपका टू से टू आपका कट हो गया, तो रिजल्टेंट आपका निकल के आया साइन थीटा अपॉन, ये आपका कॉस इधर आ जाएगा ना, तो हो जाएगा sine upon cos theta. Right hand side में क्या बचेगा, वन अपॉन वन। और आपका ये होता क्या है, आपका ये होता है टेन थीटा, टेन थीटा, और टेन थीटा की वैल्यू क्या निकली, वन अपॉन वन। और आपको भी पता है बहुत ही प्यारे तरीके से टेन थीटा जो आपका होता है वो होता है आपका पी अपॉन बी। आपको फाइंड क्या करना है, कॉट थीटा, मॉल्स की बात हो गई, कॉट थीटा, और टेन का रेसिप्रोकल ही होता है कॉट थीटा, टेन का रेसिप्रोकल ही होता है कॉट थीटा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, वन ही तो आएगा, फाइनल आंसर आपका वन ही आना है, वन अपॉन वन मतलब फाइनल वन, आंसर नंबर आपका सी, वन वन ही आना था, फालतू में इतनी मेहनत करवा ली। क्वेश्चन किसमें आया आपका, S S C, S S C C G L में, हाँ ssccgl में। देखिए धुआंधार तरीके से आप क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए जा रहे हैं और यही स्पीड आपको मेंटेन करनी है। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन देखिए आपसे क्या बोल रहा है, पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपसे बोला गया है tan theta, tan theta is equal to two upon root eleven. और टेन होता क्या है आपका, टेन जो आपका होता है, आप बोलेंगे टेन आपका होता है क्या, P upon P upon B, P upon B. बात समझ में आई, टेन क्या होता है आपका, पी अपॉन बी। बहुत बढ़िया, अब करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व। और क्वेश्चन किसमें आया आपका, सी एच एस एल, हाँ सी एच एस एल में आपको टेन थीटा दिया गया है, गिवन है आपको, गिवन है आपको टेन थीटा, और tan theta is equal to क्या दिया गया है, टेन थीटा आपको दिया गया है two upon two upon root eleven. और टेन होता क्या है आपका, टेन आपका होता है पी अपॉन बी। तो यहाँ से एच की वैल्यू आप कैसे फाइंड करेंगे, एच की वैल्यू आपको फाइंड करने के लिए परपेंडिकुलर और बेस के स्क्वायर को वैल्यू को जोड़ दो। परपेंडिकुलर का स्क्वायर क्या होगा? टू टू का स्क्वायर हो जाए आपका फोर प्लस स्क्वायर से ये रूट खत्म हो जाएगा तो हो जाएगा आपका एलेवन। तो यहाँ से आपकी एच की वैल्यू कितनी निकल के आ जाएगी? बड़े ही प्यारे तरीके से एच की वैल्यू आ जाएगी आपकी रूट पंद्रह। रूट पंद्रह, चलिए। इसके बाद कंडीशन है आपकी ये two cosec square theta, two cosec square theta minus three sec square theta upon three cosec square theta plus four cos sec square theta, four sec square theta. चलिए two cosec square theta minus three sec square theta एक बार लिखते हैं, उसके बाद करते हैं सॉल्व। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, देखिए two cosec square theta minus three sec square theta upon upon three three cos square theta cosec है, three cosec square theta plus plus four sec square theta. अब देखिए इनके डिनोटिंग करने वाले सिंबल क्या होते हैं, two into sec sorry sine जो होता है कॉसेक का रेसिप्रोकल होता है, साइन होता है आपका पी अपॉन एच, साइन होता है आपका पी अपॉन एच, तो ये हो जाएगा एच अपॉन पी। इसका करना है आपको square, h upon p minus three. Sec किसका रेसिप्रोकल होता है, कॉस का, कॉस होता है आपका बी अपॉन एच, तो ये हो जाएगा h upon b, h upon b. इसका करना है आपको square upon three as it is. Cosec क्या हो जाएगा, हाइपो अपॉन पी, हाँ p square plus four. Sec क्या हो जाएगा आपका हाइपो अपॉन बी, इसका आपको करना है स्क्वायर। अब आप भी जानते हैं इसकी वैल्यू आपको करनी है पुट। अब जब इसकी वैल्यू आप पुट करेंगे तब देखिए आपको क्या मिलेगा, टू आपका एज इट इज़ रहेगा, एच की वैल्यू कितनी है, एच की वैल्यू आपकी रूट पंद्रह, रूट पंद्रह का स्क्वायर क्या हो जाएगा आपका पंद्रह अपॉन पी, पी का स्क्वायर, पी की वैल्यू क्या है टू, टू का स्क्वायर क्या होगा आपका फोर, माइनस है तो माइनस थ्री इंटू एच की वैल्यू पंद्रह, पंद्रह का स्क्वायर हो जाएगा आपका, पंद्रह का रूट हो जाएगा आपका पंद्रह, क्योंकि रूट से स्क्वायर आपका खत्म। बी की वैल्यू है आपकी बोलेंगे रूट इलेवन, और रूट इलेवन से स्क्वायर आपका रूट को फिनिश कर देगा तो क्या आ जाएगा यहाँ पे इलेवन अपॉन इलेवन अपॉन। फिर इसके बाद देखिए प्यार भरी नज़रों से नीचे वाला पार्ट आप सॉल्व कीजिए तो थ्री इंटू एच की वैल्यू है आपकी, एच की वैल्यू पंद्रह, पंद्रह का स्क्वायर हो जाएगा, स्क्वायर से मतलब रूट खत्म हो जाएगा ना, चलिए रूट पंद्रह का स्क्वायर पंद्रह, पी की वैल्यू, पी का स्क्वायर, पी के वैल्यू आपकी टू, टू का स्क्वायर हो जाएगा आपका फोर और plus four into four into H का स्क्वायर, रूट पंद्रह का स्क्वायर हो जाएगा आपका पंद्रह अपॉन बी आपका क्या है, बी आपका है रूट एलेवन, रूट इलेवन का स्क्वायर हो जाएगा एलेवन। अब जब फाइनल आप यहाँ से सॉल्व करेंगे तब आप इसको और टफ बनाते हुए चले जाएंगे। क्यों? क्योंकि देखिए इसको और भी आप आसान वे में कर सकते हैं। देखिए इस वाले पार्ट में एक बार गौर कीजिए और इस वाले पार्ट में एक बार आप नज़र डालिए प्यार भरी नज़रों से। तो देखिए ये कुछ वैल्यू माइनस कुछ वैल्यू, ये आपकी प्लस ये, तो यहाँ से देखिए पंद्रह पंद्रह ऊपर से कॉमन मिलेगा, नीचे से भी पंद्रह और पंद्रह कॉमन निकाल के पहले ही हमने काट दिया। हाँ कैलकुलेशन भाई अपनी कम कर ली, बाकी आपकी मर्जी, अगर लेके साथ में चलेंगे पंद्रह तो फाइनल आपका आंसर आना वही है। तो हमने पहले ही कॉमन लेके कट कर दिया। अब इसके बाद यहाँ से देखो एक, एक और कट कर सकते हैं, क्या टू से कितनी बार में जाएगा ये, हाँ टू बार में, और कुछ कष्ट हो सकता है नहीं, तो उसको लिखते हैं एज it is. तो ये हो जाएगा आपका one upon one upon two, one upon two minus three upon eleven upon ये हो जाएगा आपका three upon four, three upon four, three upon four plus four upon eleven. अब आप इसको सॉल्व करिए, आंसर प्यार भरी नज़रों से आप मिल जाएगा। चलिए जब आप आगे इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, एलसीएम आ जाएगा आपका ट्वेंटी टू, ये हो जाएगा आपका eleven minus eleven minus six upon ये हो जाएगा आपका फोर फोर, और देखिए ये हो जाएगा आपका डबल थ्री प्लस सिक्सटीन। अब जब आप इसको फाइनल सॉल्व करेंगे, जब आप इसको फाइनल सॉल्व करेंगे तो देखिए इसमें से एलेवन, एलेवन में सिक्स गया तो आपका आया क्या फाइव अपॉन, ये हो जाएगा आपका बाईस अपॉन, करेक्ट। इसके बाद इसमें इसको जब आप बेटा ऐड करेंगे तो हो जाएगा नाइन फोर अपॉन हो जाएगा चवालीस। अब देखिए जब कभी भी A upon B, B upon C के फॉर्म में लिखा हो तब आपसे मैंने क्या बताया था, तब आपको मैंने बताया था ऊपर वाले का आखिरी वाले से मल्टीप्लाई और बीच वाले का बीच वाले से मल्टीप्लाई, करेक्ट। चलिए इसके बाद हो जाएगा ट्वेंटी टू इंटू उनचास, ट्वेंटी टू इंटू उनचास। अब आप इसको सॉल्व कीजिए तो आपका क्या हो जाएगा, देखिए जब आप इसको आगे सॉल्व करेंगे आप तब आपका आ जाएगा, देखो कट रहा है तो कट कर दो, ये कितनी बार में जाएगा, आप बोलेंगे टू बार में चला जाएगा, ये हो जाएगा five into two, five to ज़ा टेन अपॉन डिनोमीटर में क्या बचा आपका उनचास, डिनोमीटर में बचा आपका उनचास, ये हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर, ये हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। आंसर नंबर कौन सा मैच कर रहा है, आंसर नंबर आपका डी जो कि करेक्ट है। बात समझ में आई, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, सी एच एस एल का क्वेश्चन आपने धुआंधार तरीके से सॉल्व कर लिया। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है सिक्सटीन नंबर। सिक्सटीन नंबर देखिए क्वेश्चन आपसे किस नज़रिए से आपसे पूछा गया है। देखिए sine theta, sine theta is equal to क्या दिया गया है, ट्वेल्व अपॉन थर्टीन। साइन होता है क्या आपका P upon P upon H. तो यहाँ से आप बी की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, तो आपकी बी की वैल्यू यहाँ से निकल आएगी। आप बड़े ही आसान वे में बोल सकते हैं बी की वैल्यू सर आपके निकल आएगी, यहीं पे लिख लेते हैं, बी की वैल्यू आपके निकल आएगी पाँच बारह तेरह का ट्रिपलेट होता है, तो बी की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी फाइव, करेक्ट। इसके बाद ये आपकी कंडीशन दी गई है क्या, sine square theta minus cos square theta upon two sine theta into cos theta into one upon tan square theta, one upon tan square theta. चलिए इसको करते हैं हम सॉल्व। क्या है आपका, आप बोलेंगे यहाँ पे दिया गया है sine square theta minus cos square theta upon upon two sine theta into cos theta into one upon one upon tan square theta. हम इसको आपको दो मेथड से करना बताएंगे। हाँ, पहले आपका पहला मेथड देख लेते हैं क्या हो सकता है। पहला मेथड देखिए, बहुत ही देखने में आपको भयानक कंडीशन लिख रही हो, फिलहाल ऐसा आपको नहीं सोचना है, वैल्यू रखिए आपका आंसर आ जाएगा। साइन स्क्वायर थीटा, साइन होता है आपका P upon H, P की वैल्यू डायरेक्ट लिखिए, P की value P upon H, H की वैल्यू क्या है आपकी थर्टीन, इसका करना है आपको स्क्वायर। बात समझ में आई, minus cos square theta, cos होता है आपका B upon H, B upon H, तो फाइव अपॉन एच की वैल्यू क्या है आप बोलेंगे थर्टीन है ना। चलिए इसका करना है आपको स्क्वायर अपॉन, अब देखिए यहाँ से आपको, हाँ चलो पहले सॉल्व कर लेते हैं उसके बाद कट करेंगे। <laughs> चलो ये हो जाएगा आपका टू, करेक्ट। और इसके बाद क्या लिखा है आपका sine theta into cos theta एजेंटेड, इसके बाद इंटू ये one upon ten, one upon ten theta क्या हो जाता है, किसका रेसिप्रोकल होता है, कॉट स्क्वायर थीटा ना, तो क्या क्या हो जाएगा कॉट स्क्वायर थीटा। और कॉट स्क्वायर, कॉट होता है क्या है, आप बोलेंगे कॉट होता है sir ji cos square theta upon sine square theta. बात समझ में आई, बहुत बढ़िया। यहाँ से देखिए आपका यहाँ से आप देखेंगे तो आप कह सकते हैं कि ये स्क्वायर से हाँ एक आपका कॉस फिनिश हो जाएगा, एक आपका कॉस फिनिश हो जाएगा। अब आगे इसको और सॉल्व करते हैं, तब देखिए आपको क्या होगा। बारह का स्क्वायर हो जाएगा आपका एक सौ चवालीस अपॉन तेरह का हो जाएगा one six nine, one six nine minus five का स्क्वायर हो जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव, तो तेरह का स्क्वायर हो जाएगा one six nine upon one six nine upon two two और साइन की वैल्यू आप क्या होती है, क्लूवर्ड क्या होता है, P upon H, P upon H. P की वैल्यू क्या है आपकी, बोलेंगे बारह, और एच की वैल्यू क्या है आपकी तेरह, ठीक है, इंटू इंटू की वैल्यू रखना ही नहीं है तो आपका कट हो गया। अब यहाँ पे इंटू है ना, कॉस थीटा। अब देखिए स्क्वायर नहीं बचा, यहाँ पे बचा क्या, कॉस थीटा। और कॉस होता है आपका, कॉस आपका क्या होता है, देखिए यहाँ पे आप एक मेथड और यूज़ कर सकते हैं। कहेंगे सर जी क्या, देखो आपको शायद ना आता हो, चलो हम बता रहे हैं, इसको और इजी कर सकते हैं। ये क्या लिखा आपको, साइन स्क्वायर थीटा। अब जब इसी कंडीशन को आप यहाँ पे और आगे सॉल्व कीजिए तो ऊपर क्या बचा है आपका, ऊपर बचा है आपका कॉस थीटा, नीचे क्या बचा था आपने देखा साइन स्क्वायर थीटा बचा था, तो इसको हमने दो पार्ट में ब्रेक कर लिया, तो क्या लिख दिया एक बार साइन थीटा और सेकंड बार भी आपका लिख दिया साइन थीटा, क्योंकि साइन थीटा साइन थीटा आप जब मल्टीप्लाई करेंगे तब आपको निकल के आएगा साइन स्क्वायर थीटा ही आएगा। बात समझ में आई? यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से आप इसमें ये कर सकते हैं इसी वाले में ही कि यहाँ से देखिए cos upon sine theta, cos upon sine theta क्या होता है, टेन थीटा। ये क्या हो जाएगा आपका, आप बोलेंगे ये हो जाएगा हमारा, सॉरी अभी इसको उसमें कन्वर्ट नहीं किया ना, चलिए तो कॉस अपॉन साइन ये हो जाएगा आपका कॉट थीटा। छोटी छोटी बातों को याद में रख के चलना है, वरना गलती होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो हो जाएगा क्या आपका, आप बोलेंगे सर जी ये हो जाएगा हमारा cot theta, cot theta upon sine theta. अब यहाँ से आप एक और भी तो कर सकते हैं, बोलो क्या, अब आपका देखो साइन भी यहाँ से कट जाएगा, बिल्कुल बेसिक से बता रहे हैं, एक भी हम आपको डाउट नहीं आने देंगे इसलिए, ठीक है, थोड़ा सा और ध्यान दे देते हैं। ये क्या बचा, आप बोलेंगे कि हमारा बचा ये cot theta into sine theta. हाँ फाइनल यहाँ पे क्या बचा, आप बोलेंगे cot theta into sine theta. बात समझ में आई? आप इसको ऐसे भी करके आगे सॉल्व कर सकते हैं इस दिमाग लगा के, या डायरेक्ट यहीं पे आप वैल्यू रख दीजिए आपके मन में। तो हमने आपको ये एक्स्ट्रा पार्ट आपको बता दिया, एक्स्ट्रा पार्ट आपको ये बताया जो कि आपको इसको ब्रैकेट में करके रखना है, इससे हम सॉल्व नहीं करेंगे, केवल और केवल आपको मैंने बताया है कि इसको कैसे आप एक्सपेंड कर सकते हैं। और बहुत मेथड होते हैं ना, कई बच्चे किसी मेथड से सॉल्व कर रहे हैं तो ऐसा नहीं, अप्रोच अपने अपने अलग अलग होते हैं, बस बात ये आती है किस अप्रोच से आप जल्दी क्वेश्चन कर पाएंगे। तो ये क्या बचा, cos theta upon sine square theta.
करेक्ट। तो कॉस होता है क्या है, कॉस बोलेंगे आप बी अपॉन एच, बी की वैल्यू आपकी क्या है फाइव, बी की वैल्यू आपकी फाइव, एच की वैल्यू आपकी तेरह, अपॉन साइन का स्क्वायर करना है, साइन थीटा का स्क्वायर करना है। तो देखिए साइन, साइन होता है अपना पी अपॉन एच, तो देखो पी की वैल्यू आपकी बारह, बारह के स्क्वायर हो जाएगा आपका one double four upon H की वैल्यू आपकी थर्टीन, तो क्या हो जाएगा वन सिक्स नाइन। बात समझ में आई। अब देखो यहाँ से, अब बस कुछ नहीं, इसको आप सॉल्व करिए और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तब आपको देखो क्या आ जाएगा। कैलकुलेशन थोड़ा लॉन्ग ही है, अब क्या करें, करना तो पड़ेगा ही। इसका एलसीएम लेंगे तो आपका क्या आ जाएगा as it is one six nine. बात समझ में आई। इसके बाद वन सिक्स नाइन ऊपर वाला आपके क्या हो जाएगा एक सौ चवालीस माइनस पच्चीस, एक सौ चवालीस माइनस पच्चीस अपॉन ये क्या हो जाएगा आपका, आपको भी पता है ऊपर ऊपर का मल्टीप्लाई होता है, तो ये हो जाएगा आपका चौबीस, चौबीस अपॉन थर्टी। बात समझ में आई, बहुत बढ़िया। इंटू इंटू आपको भी पता है जब ऐसी सिचुएशन बनती है तो ये वाला चला जाता है आपका ऊपर, हाँ ओवरलैप कर जाता है, अपॉन इसका इससे मल्टीप्लाई और इसका इससे मल्टीप्लाई। बात समझ में आई, ये हो जाएगा थर्टीन इंटू थर्टीन इंटू हो जाएगा one double four, one double four. आगे चलते हैं इसको, आगे जब इसको आप और सॉल्व करेंगे तब देखिए आपका रिजल्टेंट क्या आ जाएगा। देखो अब लॉन्ग है क्वेश्चन तो क्या किया जाए, अब ये क्वेश्चन आपका सी एच एस एल में आया है बेटा, किसमें, सी एच एस एल में आया है। और ऐसा तो है नहीं कि कई सारे क्वेश्चन आपको इजी वे में ही मिल जाए, कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो कि आपको लेंदी मिल सकते हैं। क्या मैंने कहा, कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो कि आपको लेंदी मिल सकते हैं, तो उसमें कुछ कहा नहीं जा सकता है। हाँ बात समझ पा रहे हैं आप, चलिए बहुत बढ़िया। अब देखिए यहाँ से अभी आपको मेथड नंबर वन से बता रहे हैं, फिर आपको इस, इस इसी क्वेश्चन को स्मार्ट अप्रोच से बता देंगे, ठीक है। अब जब इसको आप फाइनल सॉल्व करेंगे, जब इसको फाइनल सॉल्व करेंगे, एक स्टेप लिख दे रहे हैं, उसके बाद आप कैलकुलेशन करना, तो ये था आपका बेसिक तरीका। इसी क्वेश्चन को नेक्स्ट तरीके से समझाएंगे हम, बिल्कुल ठीक से तीन से चार लाइनों में आपका आंसर आ जाएगा, करेक्ट, तीन से चार लाइनों में आपका आंसर आ जाएगा। बात आई समझ में, बहुत बढ़िया। तो देखिए अब बारी आती है इसको सॉल्व करने की। तो देखिए यहाँ से, हाँ इसको सॉल्व कीजिए, क्या हो जाएगा आपका, देखो एक सौ चौवालीस में से पच्चीस जाएगा, आप जो का हो जाएगा एक सौ उन्नीस, एक सौ उन्नीस अपॉन एक सौ उन्नीस, ये आपका तेरह आपको ऊपर चला जाएगा, डायरेक्ट एक बार में लिख लें तेरह। और देखिए वन सिक्स नाइन इंटू, बस आपको अरेंज करके बस सॉल्व करना है फाइनली अब आपको, और इंटू, और इंटू क्या करना है आपको, फाइव इंटू हाँ वन सिक्स नाइन अपॉन क्या हो जाएगा तेरह into one forty four, one forty four. जब आप इसको फाइनल सॉल्व करेंगे बेटा तब आपका आंसर क्या आ जाएगा, ये आप देख रहे हैं क्योंकि अभी आपने ना ही तो कुछ कॉमन लिया था, बस आपने बेसिक मुद्दे से किया। जब आप इसको सॉल्व करेंगे, जब आप इसको सॉल्व करेंगे तब आपका पता है आंसर कौन सा आएगा, आंसर आपका आ जाएगा आंसर नंबर डी। ठीक है, तो आपने देखा कितनी लंबी कैलकुलेशन हो गई। ठीक है, क्योंकि देखिए इससे ये वाला आपका कट, तेरह से तेरह कट, अब बचा क्या आपका ये, इसको हमने पहले ही कट कर लिया था इसीलिए मैंने डायरेक्ट बता दिया। जब इसको आप सॉल्व करेंगे 119 को मल्टीप्लाई करेंगे 5 में और डिनोमिनेटर में क्या बचा 24 इज इक्वल टू एक सौ चौवालीस। जब इसका इंटू कराएंगे तब आपको निकल के ये आएगा क्या, पाँच सौ पंचानवे अपॉन तीन हज़ार चार सौ छप्पन। अब हम इसको बताते हैं एक नेक्स्ट लेवल से, ठीक है, और भी स्मार्ट अप्रोच से। चलो, क्योंकि देखिए अभी बेसिक से आपने किया तो बेसिक करने का भी अपना अपना एक फार्मूला फंडा होता है कि कितने कम स्टेप में आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। मैंने क्या कहा, कितनी कम स्टेप में आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले देखिए इसमें क्या दिया गया था, तो आप बोलेंगे हमने दिया गया था ये होता है आपका P और ये होगा आपका H, तो B की वैल्यू आपके यहाँ से कितनी निकल आएगी, आप बोलेंगे फाइव सर आ गई ना। इसके बाद फाइंड आपको ये वाली वैल्यू करनी है, फाइंड आपको ये वाली वैल्यू करनी है, तो डायरेक्ट इसकी वैल्यू रख दो आप, डायरेक्ट इसकी वैल्यू रख दो। साइन क्या होता है आपका P upon H, P upon H, तो P, P की वैल्यू क्या है आपकी, डायरेक्ट कर रहे हैं आप बारह, बारह का स्क्वायर हो जाएगा आपका one forty four, one forty four upon H, H हो जाएगा आपका one six nine, correct, minus ये कॉस होता है आपका b upon H, b आपका b के स्क्वायर हो जाएगा फाइव, फाइव का स्क्वायर हो जाएगा आपका twenty five, twenty five upon one six nine. ये बात समझ में आई, अपॉन, अपॉन हो जाएगा टू इंटू साइन होगा आपका पी अपॉन एच बारह अपॉन तेरह और into cos B upon H, B upon H, B है आपका फाइव और एच है आपका तेरह इंटू वन अपॉन क्या दिया गया है टेन स्क्वायर थीटा, क्या दिया गया है टेन स्क्वायर थीटा। बड़े ही प्यारे शब्दों में आपको आ जाएगा बारह के स्क्वायर हो जाएगा, बी पी अपॉन बी होता है तो पी है आपका बारह, बारह का स्क्वायर हो जाएगा आपका one double four upon P upon B five twenty five. बात समझ में आई। अब आपको ही पता है फाइव आपका चला जाएगा ओवरलैप करके ऊपर, फाइव आपका चला जाएगा ओवरलैप करके ऊपर। एक बार इसको और सॉल्व करते हैं, देखिए ऊपर एलसीएम लीजिए आपके क्या आ जाएगा वन सिक्स नाइन, करेक्ट, और ये हो जाएगा आपका एक सौ चवालीस में से जब एक सौ चवालीस में से जब आप बेटा पच्चीस लेस करेंगे तब आपका आ जाएगा आपका आ जाएगा 119। बात समझ में आई? चलिए और नीचे आ जाइए। नीचे आप जब यहाँ पे आएंगे तब देखिए आपका two into twelve into five, हाँ, अपॉन, कट नहीं कर रहे हैं, कुछ रीजन है, वन सिक्स नाइन, तेरह का इसमें मल्टीप्लाई करा दिया और इंटू, आपको भी पता है ये पच्चीस आपका ओवरलैप कर जाएगा, चला जाएगा आपका ऊपर, अपॉन ये क्या हो जाएगा आपका वन डबल फोर। अब बारी आती है इसको सॉल्व करने की। देखो एक बार अरेंज कर लें फिर लिख लें, चलो यहीं से पहले इसको फिनिश कर देते हैं। ओके, ये जाएगा आपका कितना फाइव टाइम में, और कुछ जाने लायक है नहीं, जब और कुछ नहीं बचा तब आप इसको एज it is solve कीजिए। तो ऊपर आपका न्यूमरेटर बचा एक सौ उन्नीस इंटू फाइव अपॉन ये हो जाएगा आपका चौबीस इंटू चौबीस इंटू वन डबल फोर। जब आप इसको फाइनल सॉल्व करेंगे, जब आप इसको फाइनल सॉल्व करेंगे तब आपका रिजल्ट पता है क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, हाँ, पाँच सौ पंचानवे अपॉन तीन हज़ार चार सौ छप्पन। ये देखिए आपका, तो आपको जो मेथड बेस्ट लगे वही कर लेना। फिलहाल ये वाला आपको इजी लग रहा है क्योंकि यहाँ पे हमने क्या बताया था, हमने क्या कहा था, पिछला जो क्वेश्चन हमने किया था रफ कर दिया तो आपको सब, सब उसको एक्सपेंड करके भी बता दिया था। इसके बाद सारा कुछ कंक्लूजन और ज़्यादा लेंदी होता जा रहा था, पर आपका बेसिक तो कंप्लीट होना चाहिए ना। चलिए ये आपका, आप क्वेश्चन में आप एग्जाम में जब बैठेंगे एग्जाम हॉल में तब आपको ऐसे करना है। और देखिए किसका था, S S C C H S L का क्वेश्चन था जो कि आपने बड़ी प्यार मोहब्बत से सॉल्व कर लिया। इसके बाद, इसके बाद यहाँ से चलेंगे नेक्स्ट क्लास में। चलिए बाकी बहुत स्मार्ट कंसेप्ट पढ़े हैं आपने, हाँ बहुत ही मज़ा आई हो। चलिए मज़ा आया पढ़ के, प्रैक्टिस करते रहना। आप खुद देख रहे हैं आपको रिलेवेंट आए हुए क्वेश्चन ही करवाए जा रहे हैं, बैक के रिपीटेड क्वेश्चन, वो भी कौन से, S S C C G L जैसे एग्जाम के प्री प्लस मेंस के और C H S L C P O को टारगेट करते हुए, करेक्ट। बाकी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, शेयरिंग की स्कोरिंग बढ़ाते रहिए। Love you all, take care, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।